नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए बहुत ही अलग hot spicy garlic maggi की रेसिपी लेकर आए हैं। बनाना बहुत ही आसान है दोस्तों और बहुत ही अलग फ्लेवर का ये maggi बन के घर पे आप बड़ी आसानी से तैयार कर सकते हैं। खाने में तो बहुत ही ज़बरदस्त, बिल्कुल ही चटाकेदार maggi बनता है। तो चलिए फिर फटाफट से आज की अनोखी रेसिपी देख लेते हैं। आप अगर मेरे चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हॉट स्पाइसी गार्लिक की maggi बनाने के लिए गार्लिक का फ्लेवर हम देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच लहसुन को कूट लिया था, उसे डाल देना है। इसके बाद आधा चम्मच अदरक का पेस्ट मैं यहाँ पे डाल दूँगी। आप अदरक को बारीक बारीक टुकड़ों में काट के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से हमें इन दोनों को भून लेना है ताकि जो कच्चापन है ना दोस्तों वो हट जाए। गार्लिक का जो टेस्ट है ना बहुत ही अच्छा आएगा इस maggi में। तो एक बार इस रेसिपी को आप घर पे ज़रूर ट्राई करके देख सकते हैं। स्पाइसीनेस के लिए मैंने दो से तीन हरे मिर्च को बारीक टुकड़ों में काट के डाल दिया है। यहाँ पे आप काली मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हम रफली चॉप्ड ऑनियन मैं इसमें डाल दूँगी और हमें जब तक ये ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाता तब तक अच्छे से भून लेना है। तो एक से दो मिनट में आप भूनेंगे तो ये ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। इसके बाद हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक से प्याज बहुत ही जल्दी से पकना शुरू हो जाता है। एक पिंच हल्दी डालेंगे, इसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा हमारे maggi में। अच्छे से हमें प्याज को भून लेना है। प्याज अच्छे से भुन गया है दोस्तों। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पे एक बड़ा टमाटर को रफली चॉप कर लिया था, उसका जो अंदर का बीज रहता है ना वो निकाल के अच्छे से चॉप कर लिया था। अच्छा दोस्तों, अगर आप यहाँ पे टमाटर डाल के इस्तेमाल नहीं करना चाहते, आपके पास अगर शेजवान चटनी है ना उसको भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। लेकिन सबके घर में शेजवान चटनी नहीं होता है तो उसका रिप्लेसमेंट आप टमाटर से कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पे टमाटर को अच्छे से पका लेना है जब तक ये गल ना जाए और अच्छे से प्याज के साथ मिल ना जाए। तो इस तरीके से दबा दबा के आप इसे करेंगे ना तो बड़ी आसानी से टमाटर गल जाते हैं। इसके बाद मैंने एक शिमला मिर्च को रफली चॉप कर लिया था, उसे भी हमें इसमें डाल देना है। अच्छा दोस्तों, अभी आपको फ्लेम हाई कर लेना है और हाई फ्लेम में हमें इसे कुक कर लेना है दोस्तों। तो एक से दो मिनट में हमें इसे अच्छे से पका लेना है। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे ढाई कप पानी डाल दूँगी। तो दो maggi का इस्तेमाल हम करेंगे टेन रुपीज़ वाला। तो इसके लिए मैंने ढाई कप पानी यहाँ पे डाल दिया है और इस पानी को हमें एक से दो मिनट में उबलने देना है। इसके बाद हम इसमें maggi का पैकेट डाल देंगे। इसके बाद दोस्तों maggi के साथ टेस्ट मेकर जो आता है ना वो हमें डाल देना है। तो दोनों पैकेट मैंने यहाँ पे डाल दिया और इसे हमें लो फ्लेम में अच्छे से कुक कर लेना है जब तक हमारे maggi अच्छे से उबल नहीं जाते हैं और अच्छे से पक नहीं जाते हैं। maggi अच्छे से उबल चुके हैं। अब मैंने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच सोया सॉस डाल दिया, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा हमारे maggi में। इसके बाद इसके टेस्ट को बैलेंस करने के लिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच टोमेटो सॉस और अच्छे से हमें पूरे मसाले के साथ इसे मिला लेना है। और दोस्तों इसे और स्पाइसीनेस देने के लिए आप यहाँ पे ब्लैक पेपर पाउडर या फिर चिली सॉस का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इससे बहुत ही अच्छा और बहुत ज़्यादा हाई लेवल का स्पाइसीनेस हो जाएगा।
तो अच्छे से मैंने यहाँ पे मिला लिया इसे। देखिए एक से दो मिनट और दूंगी। अगर आपको सूप वाला maggi खाना है तो थोड़ा पानी आप यहाँ पे रख सकते हैं। अगर आपको ड्राई वाला खाना है पानी को अच्छे से सुखा लें। और अब आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा maggi तैयार है, जो बहुत ही टेस्टी और यमी बना है दोस्तों, और गार्लिक की फ्लेवर का बना है। तो चलिए इसे अब मैं सर्व करके आपको दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसे सर्व कर लिया। तो दोस्तों बिल्कुल ही तैयार है गर्मा गर्म hot spicy garlic flavour Maggi, जो बहुत ही अच्छी लगती है दोस्तों। तो एक बार इस रेसिपी को आप घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। बहुत ही मज़े का ये चटपटा maggi आप घर पे बना सकते हैं, वो भी देसी स्टाइल में। I hope आज की हमारी ये maggi की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। दोस्तों पसंद आती तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए दोस्तों। तो चलिए फिर मिलते हैं कौन नई अनोखी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।